हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों आज हम class 12th के केमिस्ट्री के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से तैयारी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चंस है आपके बोर्ड एग्जाम में वो हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। तो आप सभी जो है अधिक से अधिक इस प्रश्नों को याद करने की कोशिश कीजिएगा और अपने आंसर टाइप करते चलेगा दोस्तों। और यहाँ पे फर्स्ट नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि निम्नलिखित में से कौन, कौन सा जो है वह सुचालक हो जाएगा। यहाँ पे फर्स्ट नंबर प्रश्न आप देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है वह सुचालक हो जाएगा। M G, G E, copper या डी है, इनमें से सभी। तो यहाँ पे सुचालक के रूप में ये ऑप्शन नंबर जो डी है, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और ये क्वेश्चन दोस्तों पूछा जाता है कि लौह चुंबकीय पदार्थ के कौन-कौन से उदाहरण होते हैं। कमेंट बॉक्स में जल्दी से टाइप कर दीजिए, कर दीजिए कि लौह चुंबकीय पदार्थ के कौन-कौन से उदाहरण होते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है अर्धचालक के रूप में हो जाएगा, मैग्नीशियम, एफ ई, लोहा या कॉपर या डी है सिलिकॉन। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि अर्धचालक कौन सा हो जाएगा। तो देखिए जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हैं यानी कि सिलिकॉन, उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों हम अभी ही पूछे थे कि लौह चुंबकीय पदार्थ के कौन-कौन से उदाहरण होते हैं, तो सबसे अधिक जो क्वेश्चन पूछा जाता है वह लोहा, एफी और निकेल और कोबाल्ट, ये जो होता है वह लौह चुंबकीय पदार्थ के उदाहरण होते हैं, जो कि बार बार हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। या तो लोहा का पूछा जाता है, या तो निकेल का पूछा जाता है, या तो कोबाल्ट का पूछा जाता है। और आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि बेंजीन में पाई बंडों की संख्या कितनी होती है। तो हम लोग बेंजीन के बारे में जान, जानेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले बेंजीन का सूत्र आप कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए कि बेंजीन का सूत्र क्या होता है। चलिए हम यहाँ पे बताने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे पाई बॉन्ड की संख्या पूछा गया है कि कितनी होती है। तो सबसे पहले बेंजीन इस प्रकार से हम लोग बना लेंगे। देखिए जहाँ जहाँ डबल बॉन्ड है वहाँ वहाँ पाई, पाई की संख्या होती है, यानी कि एक दो तीन, यानी कि तीन जगह डबल बॉन्ड है तो थ्री पाई हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। और जहाँ जहाँ एकल बॉन्ड है वहाँ वहाँ सिग्मा, तो बारह जगह जो है वह एकल बॉन्ड है। यहाँ पे देखिए एच जहाँ जहाँ जुड़ा है वह तो सिग्मा है ही, और ऊपर से ये भी, ये भी तो है, ये भी सिग्मा बॉन्ड के साथ जाएगा, यानी कि बारह सिग्मा होता है और तीन पाई होते ही, याद रखिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब तक आप दे दिए होंगे कि बेंजीन का सूत्र क्या होता है, तो सी सिक्स एच सिक्स होता है, याद रखिएगा। जो भी दोस्त सी सिक्स एच सिक्स बताए थे उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। आप जो है अधिक से अधिक आंसर टाइप करते चलेगा दोस्तों, क्योंकि इससे बाहर अब आने वाले नहीं है क्वेश्चन। सभी को क्वेश्चन जो है बहुत ही टॉप लेवल का है और सभी जो क्वेश्चन है वह एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। और यहाँ प्रश्न कि पी ऑर्बिटल का आकार क्या होता है, तो होता है एस, पी और डी और एफ। तो इस प्रकार से हम लोग जानेंगे कि देखिए एस का होता है गोलीय होता है, गोलीय होता है। पी का क्या होता है तो डम्बेल होता है, डम्बेल होता है। और जो डी होता है या डबल डम्बेल होता है, और एफ जो होता है वह जटिल होता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा जाने के प्रयास करेंगे। देखिए पी ऑर्बिटल का बात किया गया है तो ये तो ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा, यानी कि जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और गोलीय किसका होता है, स्फेरिकल किसका होता है, तो ये एस, एस ऑर्बिटल का होता है, यानी कि एस उपकक्ष का जो आकार होता है वह गोलीय होता है, याद रखिएगा। और डबल डम्बेल किसका रहता है, तो वह एस पी डी, यानी कि पी डी, डी ऑर्बिटल का जो है उसका आकार जो है डबल डम्बेल होता है, याद रखिएगा। और ए ब्लॉक का क्या हो, एफ ऑर्बिटल का क्या होता है, तो इसका जटिल जो है इसका आकार होता है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए सभी क्वेश्चंस को इसलिए अधिक से अधिक बताने का प्रयास कर रहे हैं ताकि आपको, मान लीजिए अगर पी नहीं आता है बोर्ड एग्जाम में, अगर मान लीजिए अगर एफ, एफ तो ज़्यादातर नहीं पूछा जाता है, डी सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, तो डी हम लोग आसानी से दोस्तों बता सकते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है सांद्रण इकाई ताप पर निर्भर नहीं करता है। ये प्रश्नोत्तर काफ़ी भी, भी यही प्रश्न है दोस्तों। देखिए सभी प्रश्नोत्तर आप सभी के बीच वही लाए हैं जो आपके लिए अभी के समय में की ऑफ सक्सेस का कार्य करे, यानी कि सभी जो क्वेश्चन है पूर्णतः वी वी आई क्वेश्चन है दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा जो सांद्रण है इकाई ताप पर निर्भर नहीं करता है, मोलरता, मोललता, नॉर्मलता या इनमें से सभी। तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा यह ऑप्शन नंबर बी के साथ जो भी दोस्त गए हैं उनका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, जो कि ताप पर निर्भर नहीं करता है मोललता नहीं, तो ये जो मोललता होता है, नॉर्मलता होता है, ये सभी जो है ताप पर निर्भर करता है, यानी कि इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। अब मोलला, मोलरता की इकाई क्या होती है, मोलरता की इकाई क्या होती है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास कीजिएगा कि मोलरता की इकाई क्या होती है। और यहाँ पे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से सबसे प्रबल ऑक्सीकारक कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए, क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन। तो यहाँ पे सबसे प्रबल ऑक्सीकारक क्या होता है, यहाँ पे ऑक्सीकारक का बात किया गया है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह एफ यानी कि फ्लोरीन हो जाएगा, यानी कि एफ टू, ठीक है। और वहीं अगर अवकारक रहता तो ये आयोडीन के साथ हम लोग जाते हैं, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर होता, लेकिन यहाँ पे ऑक्सीकारक यानी कि पूछा गया है तो ऑप्शन नंबर जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो भी दोस्तों नए जुड़े होंगे चैनल से वो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि ग्रेफाइट किस प्रकार का क्रिस्टल होता है, आयनिक, धात्विक, सहसंयोजक या इनमें से सभी। तो देखिए यहाँ पे ग्रेफाइट की बात किया गया है, तो ग्रेफाइट यह जो होता है यह अ सॉरी सहसंयोजक जो होता है यह क्रिस्टल होता है, यानी कि जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और ग्रेफाइट का उपयोग वहाँ के करते हैं, जैसे पेंसिल होता है ना, पेंसिल के नीड में ग्रेफाइट का ही उपयोग किया जाता है। और ग्रेफाइट जो होता है यह विद्युत का सुचालक भी होता है, जो कि ये अधातु रहते हुए भी ये विद्युत का सुचालक होता है, याद रखिएगा। तो ये जो क्रिस्टल है यह सहसंयोजक क्रिस्टल होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों अगर सेशन अच्छी लग रही हो तो लाइक अभी ही कर दीजिए दोस्तों, बाद में समय नहीं मिलेगा तो इसलिए अभी ही लाइक कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि सेशन जो है बहुत ही टॉप लेवल का जो है सेशन आज की होने वाली है, तो लाइक जरूर ही कर दीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक अक्रिय गैस है। तो सबसे पहले यहाँ पे बता दीजिए कि अक्रिय गैस की और कौन-कौन से उदाहरण होते हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और यहाँ पे बता दीजिए कि जो है निम्नलिखित में से कौन सा जो है अक्रिय गैस होते हैं। देखिए यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नियॉन जो होता है वह जो होता है अक्रिय गैस के उदाहरण होते हैं, यानी कि जो ए सॉरी जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, कॉपर का मुख्य अयस्क क्या होता है? कॉपर का मुख्य अयस्क क्या होता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। देखिए इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा नाइन का वह कॉपर पायराइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और बॉक्साइट किसका अयस्क होता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि बॉक्साइट जो है किसका अयस्क होता है। तो हम बता देंगे कि बॉक्साइट जो होता है वह एल्युमिनियम का अयस्क होता है। और गैलेना किसका होता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि गैलेना किसका अयस्क होता है। अयस्क यानी कि ओर, किसका ओर होता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और यहाँ पे प्रश्न है कि H C double O H का I U P S C नाम क्या होता है, कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दीजिए कि H C double O H का I U P S C नाम क्या होता है। फॉर्मिक अम्ल, इथिलीन या इथेनोइक एसिड या इनमें से सभी। तो देखिए मेथ मेथेनोइक, यहाँ पे देखिए इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा दस का, ये फॉर्मिक अम्ल। देखिए I U P S C नाम अगर कहेगा तो ये फॉर्मिक अम्ल तो होगा नहीं, क्योंकि इसका साधारण नाम होता है फॉर्मिक अम्ल, ठीक है। इस प्रश्न का राइट आंसर I U P S C नाम न देकर यहाँ पे साधारण नाम अगर कहता तो ये फॉर्मिक अम्ल जो है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों, ठीक है। अगर वहीं I U P S C नाम अगर कहता तो मेथेनोइक एसिड होता, मेथे मेथेनोइक मेथेनोइक अम्ल, मेथेनोइक अम्ल होता, ठीक है। I U P S C नाम अगर कहता तो मेथेनोइक अम्ल, इसे अगर साधारण नाम कहता तो फॉर्मिक अम्ल के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसलिए जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। साधारण नाम यहाँ पे पूछा रहा था, ठीक है। साधारण नाम इसका जो होता है वो मेथ-, फॉर्मिक एसिड होता है, और इसका अगर I U P S C नाम कहा जाए तो मेथेनोइक अम्ल होता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि एक्स ई ए फोर का आकार क्या होता है, काफ़ी महत्वपूर्ण यह प्रश्न है कि एक्स ई ए फोर का आकार क्या होता है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि एक्स ई, हम दोस्तों हम आप सभी के बीच एक्स ई एफ टू का आकार हम बताए थे दोस्तों। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि एक्स ई एफ टू का आकार क्या होता है। वैसे एक्स ई एफ फोर का जो आकार होता है वह वर्ग तलीय होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि स्क्वायर प्लेनर प्लेनर दोस्तों। स्क्वायर प्लेनर जो होता है वह वर्ग तलीय का इंग्लिश ही होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और एक्स ई एफ टू का आकार क्या होता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। और यहाँ पे प्रश्न है कि धात्विक बंधन किसमें पाया जाता है। तो दोस्तों ये जो सवाल है ये आसान है, बहुत ही आसान है, लेकिन ये क्वेश्चन जो है बार बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए आपके बोर्ड एग्जाम में वही क्वेश्चन पूछा जाता है, थोड़ा सा लॉजिक लेकर, लेकिन बहुत ही आसान ही क्वेश्चन इस बार आने वाले हैं। तो आपका तो पैंतीस में पैंतीस जरूर ही आएगा, ये हम हंड्रेड परसेंट कह सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पे देखिए धात्विक बंधन किसमें पाया जाता है, तो जाहिर सी बात है धातु का बात किया गया है, तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और जो भी दोस्त नए जुड़े होंगे इस चैनल से जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सभी दोस्तों का welcome है दोस्तों इस परिवार में, क्योंकि यहाँ पे जो है अब पूर्णतः धाकड़ तरीके से तैयारी हो रही है। और यहाँ पे प्रश्न है कि एफ यानी फ्लोरीन, क्लोरीन तथा ब्रोमीन किस नाम से जाना जाता है। काफ़ी ये प्रश्न धाकड़ है कि ये किस नाम से जाना जाता है। तो देखिए इस प्रश्न का जो तेरह नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इसे हेलोजन के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और क्षारीय धातु किसे जाना जाता है, तो ग्रुप फर्स्ट के तत्वों को जाना जाता है, सेकेंड को क्या जाता है क्षारीय भूमिज धातु उसको जाना जाता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि निम्नलिखित में से किसे कास्टिक सोडा कहा जाता है। काफ़ी ये महत्वपूर्ण ये सवाल है और ये बार बार बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किसे जो है वह कास्टिक सोडा कहा जाता है। तो देखिए देखिए चौदह नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों, यानी कि N A two C O three होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। और कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि अल्कोहल का जो है वह क्रियात्मक समूह क्या होता है। कमेंट बॉक्स में बताइए कि अल्कोहल का जो है वह क्रियात्मक समूह क्या होता है। कमेंट बॉक्स में बता दीजिए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत ही महत्वपूर्ण आज की सेशन होला है। यहाँ से जो है आगे बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो जाएंगे ही, क्योंकि इससे बाहर तो अब आने वाले नहीं है। और यहाँ पे प्रश्न है कि फेन उत्प्लावन विधि द्वारा किस प्रकार के अयस्कों का सांद्रण किया जाता है, सल्फाइड, सल्फाइट, ऑक्साइड या कार्बोनेट। तो ज़्यादातर हम लोगों से क्या पूछा जाता है कि सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण किसे किस विधि में किया जाता है, तो फेन उत्प्लावन विधि। तो यहाँ पे हम लोग सल्फाइड अयस्क के साथ जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। और कमेंट बॉक्स में हम पूछे थे कि अल्कोहल का क्रियात्मक समूह क्या होता है, तो आप सभी का आंसर आएगा ओ एच, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ओ एच दोस्तों। और कार्बोक्सिलिक एसिड का क्रियात्मक समूह क्या होता है, कमेंट बॉक्स में जल्दी से छाप दीजिए गोली से भी तेज दोस्तों कि कार्बोक्सिलिक एसिड का क्रियात्मक समूह क्या होता है।
और यहाँ पे बता दीजिए निम्नलिखित में से कौन बायोडिग्रेडेबल बहुलक के रूप में हो जाएगा। तो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर के रूप में यहाँ पे कौन सा जो ऑप्शन है वह सही आंसर हो जाएगा। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो सभी दोस्तों का ऑप्शन नंबर डी आर जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो डी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और जो भी दोस्तों नए जुड़े होंगे चैनल से जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये सेशन है। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि लोहे में जंग लगने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सा जो है वह आवश्यक के रूप में होता है। यानी कि लोहा को नहीं होता है, जब हम बाहर के रख देते हैं तो वह उसमें जंग लग जाता है, वह किस कारण से लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे लोहे में जंग लगने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जो है वह आवश्यक होता है। तो देखिए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आर्द्र वायु, यानी कि थोड़ा सा नमी वाला जो वायु होता है, यानी कि नहीं वायु यानी कि हवा, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न है कि इथिल बहुलीकृत होकर क्या बनता है। कुछ देर पहले दोस्तों पूछे थे कि एल्डिहाइड के क्रियात्मक समूह क्या होता है, आप सभी का आया होगा कि एच सी एच ओ, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन तो है नहीं, यानी कि H C sorry C H O होता है, याद रखिएगा। अब तो दोस्तों देखिए क्रियात्मक समूह से लगभग दो क्वेश्चन हर साल पूछ लिए जाते हैं, या तो एल्डिहाइड का पूछेगा, या तो कीटोन का पूछेगा, या तो कार्बोक्सिलिक एसिड का पूछेगा, या तो एमाइड का पूछेगा, या तो अल्कोहल का पूछेगा, ठीक है। तो यहाँ पे या तो एस्टर का पूछेगा। इथिलीन बहुलीकृत होकर क्या बनता है, तो देखिए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो ए है पॉलीथीन, जो कि राइट आंसर हो जाएगा option number A. Carboxylic acid का क्या होता है कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि कार्बोक्सिलिक एसिड का क्रियात्मक समूह क्या होता है। देखिए हम अधिक से अधिक इसलिए क्वेश्चन पूछते हैं ताकि आपको उस क्वेश्चन को भी बारे में आपको याद रहे, और वो क्वेश्चन अगर आता है बोर्ड एग्जाम में तो आप हंड्रेड क्या आप दो सौ परसेंट करके आएंगे। ये ये मुझे पूर्णतः गारंटी है कि आप करके ही आएंगे दोस्तों। अब की बार का जो लक्ष्य है पैंतीस से पैंतीस, तो वो हम लोग बिल्कुल ही दोस्तों आसानी से ला पाएंगे दोस्तों, बिल्कुल ही आसानी से। और यहाँ पे प्रश्न है फ्रेंकल तथा शटकी दोष होते हैं, नाभिकीय दोष, क्रिस्टल दोष, परमाणु दोष या अणु दोष। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि फ्रेंकल तथा शटकी दोष होते हैं। तो देखिए उन्नीसवां प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा यह जो होता है एक प्रकार का क्रिस्टल दोष होते हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन जो है सहजात गुण होते हैं होता है, यानी कि सहजात गुण के रूप में इनमें से कौन सा जो है वह सही आंसर हो जाएगा, तो प्रसरण दाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अभी पूछे थे कि कार्बोक्सिलिक एसिड का क्रियात्मक समूह क्या होता है, तो सभी दोस्त का आया होगा सी डबल ओ एच, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन तो है ही नहीं, लेकिन सी डबल ओ एच जो भी दोस्त बताए तो उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। सेशन अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, चैनल पर अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपना आंसर टाइप करते चलेगा दोस्तों, इससे पता चलेगा कि आपकी जो तैयारी कितनी धाकड़ तरीके से हुई है दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि विलयन के अनुसंख्या गुणधर्म का उदाहरण इनमें से कौन सा है जो है, कि घनत्व, क्वथनांक, उन्नयन, द्रव्यमानांक या ताप। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए? ये प्रश्नोत्तर देखते ही आपका आंसर आ गया होगा कि क्वथनांक उन्नयन, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे बी जो भी दोस्त बताए उनका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। विलयन का अणुसंख्य गुणधर्म जो उदाहरण हो जाएगा वह क्वथनांक उन्नयन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सबसे अधिक हिमांक हिमांक अवनमन उत्पन्न करता है। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है पदार्थ सबसे अधिक हिमांक अवनमन उत्पन्न करता है। उम्मीद करते हैं आप सभी का जो है वह आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और साधारण नमक का जो सूत्र होता है एन ए सी एल होता है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और सर्वप्रथम जो जो पदार्थ है नहीं होता है कि जो तैयार किया गया था वह यूरिया को तैयार किया गया था, याद रखिए। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जो पदार्थ तैयार किया गया था वह यूरिया को ही सर्वप्रथम तैयार किया गया था, तो याद रखिएगा। इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा बाईस का, वह ऑप्शन नंबर जो ए है सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों सेशन अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, लाइक करते हैं तो ही बुझा पाता है कि ये जो सेशन है आपके लिए महत्वपूर्ण है दोस्तों, तो लाइक जरूर ही कर दीजिएगा दोस्तों सेशन अगर अब तक सही लग रही हो तो। और यहाँ क्योंकि आगे भी बहुत ही धाकड़ सेशन लगने वाली है, तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है सेकेंडरी सेल हो जाएगा, यानी कि द्वितीयक सेल इनमें से कौन सा जो है वह हो जाएगा। तो देखिए सेकेंडरी सेल के रूप में हो जाएगा ये लेड स्टोरेज बैटरी हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि एस्टर जो होता है, एस्टर का क्रियात्मक समूह क्या होता है, एस्टर का क्रियात्मक समूह क्या होता है, कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि एस्टर का क्रियात्मक समूह क्या होता है। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि रासायनिक अभिक्रियाओं की दर साधारणतः निम्न में से किसके द्वारा प्रभावित नहीं होती है। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि रासायनिक अभिक्रियाओं की दर जो है साधारणतः निम्न में से किसके द्वारा प्रभावित नहीं होती है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा चौबीस का, वह प्रकाश की उपस्थिति इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। उत्प्रेरक की क्या कार्य होती है तो यह अभिक्रिया को बढ़ा भी सकता है और घटा भी सकता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो सी है इसका सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक निर्माण में प्रयुक्त उत्प्रेरक कौन सा हो जाएगा। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि जो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है निर्माण में प्रयुक्त उत्प्रेरक के रूप में क्या हो जाएगा, आयोडीन चूर्ण, संक्रमण तत्व या आयरन या चूर्ण या इनमें से सभी। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा पच्चीस का क्या होगा दोस्तों, तो ये आयोडीन चूर्ण हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ये जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ प्रश्न के सीने बार कहा जाता है, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि सीने बार क्या होता है, H G C, H G S, H, H G P और एच जी एल। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि सीने बार कहा जाता है, तो हम लोग किस ऑप्शन के साथ जाएंगे, तो ऑप्शन नंबर हम लोग बी के साथ जाएंगे, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो भी दोस्त बी के साथ गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा।
और दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि साधारण ताप पर नहीं तो कमरे कमरे के ताप पर यानी कि नहीं होता है, कमरे के ताप पर कौन सी जो धातु है वह द्रव अवस्था में पाई जाती है। कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि कमरे के ताप पर जो है द्रव अवस्था में कौन सा जो है धातु है पाई जाती है। धातु बताना है ना कि अधातु। तो धातु जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि वो धातु का कौन सा हो जाएगा। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि द्रविड़ एन ए सी एल विद्युत अपघटन में कैथोड पर मुक्त होता है। तो यहाँ पे एन ए सी एल तो दिया दिया ही गया है, लेकिन यहाँ पे कैथोड का बात किया गया है। तो कैथोड यानी कि एन ए, कैथोड जो होता है वह पॉजिटिव होता है, एनोड जो होता है वह निगेटिव होता है। तो हम लोग बी के साथ जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर जब बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और वहीं अगर वहाँ एनोड कहा था तो हम लोग सी एल के साथ जाएंगे जो कि ऋणात्मक होता है, याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और ऑक्सीजन और ओजोन क्या होते हैं, कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि ओजोन का सूत्र क्या होता है। कमेंट बॉक्स में जल्दी से टाइप कर दीजिए कि ओजोन का सूत्र क्या होता है। कि ऑक्सीजन और ओजोन जो होते हैं यह एक प्रकार के अपरूप होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और उम्मीद करते हैं आप सभी जो है वह ओजोन का सूत्र बता दिए होंगे ओ थ्री, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ओ थ्री दोस्तों। और ओजोन दिवस कब मनाया जाता है कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि ओजोन दिवस जो है वह कब मनाया जाता है। कमेंट बॉक्स में जल्दी से गोली से भी तेज इसका आंसर आ जाना चाहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा ओजोन दिवस। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि पी फोर में पी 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 बंधन का कोण क्या होता है। पी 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 नहीं P O P, sorry P यहाँ पे पी ओ पी नहीं पी, सिर्फ पी पी बी बंधन का कोण क्या होता है तो पी फोर में बताए बताना है। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर जो सी है इस प्रश्न का राइट साठ डिग्री ही होता है। जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन दोस्तों पूछा जाता है कि कार्बन कार्बन एकल बंध में इसकी बीच जो है कोण कितना डिग्री का कोण बनता है। कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि कार्बन कार्बन यानी कि एकल बंध कार्बन कार्बन में उसमें इसके बीच की कोण की लंबाई कितनी होती है, कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्साइड जो है रंगीन के रूप में हो जाएगा। यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है ऑक्साइड रंगीन के रूप में हो जाएगा। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा तीस का वह एन ओ टू होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों। और एमाइड ग्रुप का क्रियात्मक समूह क्या होता है कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि एमाइड ग्रुप का क्रियात्मक समूह क्या होता है। कमेंट बॉक्स से जल्दी से टाइप कर दीजिए एमाइड ग्रुप का क्रियात्मक समूह क्या होता है। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, ब्रॉस ब्रोंज तथा जर्मन सिल्वर में सामान्य धातु कौन सा हो जाएगा। यहाँ पे ब्रॉस ब्रॉन्ज तथा जर्मन सिल्वर में सामान्य धातु के रूप में कौन सा हो जाएगा। तो देखिए इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा इकतीस का वह ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि कॉपर जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। बी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। उस समय पूछे थे कि एमाइड ग्रुप का क्रियात्मक समूह क्या होता है तो एन एच टू होता है, ठीक है, एन एच टू होता है, याद रखिएगा। और और दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भूपर्पटी यानी पृथ्वी के भूपर्पटी पर कौन सा जो है धातु वह सबसे अधिक पाया जाता है, भूपर्पटी पर पूछा गया है, ठीक है। कमेंट बॉक्स से अब तक आपको क्वेश्चन जो है समझ में आ गया होगा कि हम क्वेश्चन क्या पूछना चाहते हैं कि पृथ्वी के भूपर्पटी पर इनमें से जो है कौन सा जो है धातु पाया जाता है सबसे अधिक। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, एन आई सी ओ फोर की ज्यामितीय आकृति क्या होता है। सबसे पहले इसका जो ऑक्सीडेशन नंबर होता है वह जीरो होता है, ठीक है। और यहाँ पे इसकी आकृति पूछा गया है तो इसकी जो आकृति होता है बत्तीस का वह जाएगा बी, यानी कि वर्ग समतलीय होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों सेशन अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल से अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि, कि क्लोरोफॉर्म को जलीय एन ए ओ एच के साथ गर्म करने पर क्या बनता है। तो क्लोरोफॉर्म को जब जलीय एन एच के साथ जब गर्म करते हैं तो उस समय जो निर्माण होता है, उम्मीद करते हैं आप सभी के जो है वह आंसर आ गया होगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि राइट आंसर हो जाएगा H C double O O N होता है, ठीक है, एन ए होता है ऑप्शन नंबर जब बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। और एमीन दिखाता है, एमीन क्या दिखाता है, चेन आइसोमेरेटिज में, मेरेटिज में या क्रियात्मक आइसोमेरेटिज में, और यहाँ पे है इनमें से सभी। तो देखिए एमीन जो दिखाता है, उम्मीद करते हैं आपका आंसर आज आ गया होगा कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो एमीन जो है इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर, इनमें से सभी जो है वह एमीन दर्शाता है, जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे पैंतीस नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि एमिनो एसिड में पाए जाने वाले क्रियात्मक समूह कौन, कौन सा हो जाएगा। देखिए एमीन यानी कि अम्ल, सॉरी एमीन यानी कि एमीन का दर्शाया गया, तो एमीन के लिए होता है एन एच टू, और यहाँ पे अम्ल दर्शाया गया है तो ये तो हो जाता है सी डबल ओ एच, यानी कि इसमें अम्ल होता है सी डबल ओ एच में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए और बी, यानी कि जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ए और बी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्तों सी के साथ गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे छत्तीस नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि निम्न में से कौन सा जो है ज्विटर आयन बनाने में समर्थ हो जाएगा। देखिए ज्विटर आयन उसमें बनाता है, यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए के साथ गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और एक क्वेश्चन दोस्तों पूछ लिया जाता है कि एल्केन का क्रिया, सॉरी एल्केन का सूत्र क्या होता है, एल्केन का सूत्र क्या होता है, कमेंट बॉक्स में जल्दी से टाइप कर दीजिए कि एल्केन का सूत्र क्या होता है। और यहाँ पे क्लोरोमाइसेटिन का उपयोग कौन सी बीमारी में किया जाता है, यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि क्लोरोमाइसेटिन का उपयोग कौन सी बीमारी में किया जाता है। तो उम्मीद करते हैं आप सभी जो है वह आंसर आप दे दिए होंगे, इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए।
तो देखिए इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर जो बी है, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। और टाइफाइड में एक टेस्ट लगता है, उस टेस्ट, टेस्ट का जो है वह नाम क्या है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि टाइफाइड में जो टेस्ट लगता है उस टेस्ट का नाम क्या होता है। तो वैसे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बी है, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और कुछ देर पूछे थे एल्केन का सूत्र क्या होता है, C N H two N H two N plus two होता है, याद रखिएगा C N H two N plus two होता है एल्केन का सूत्र। जो भी दोस्तों बताए थे उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे केलोमेल का रासायनिक सूत्र क्या होता है, इस प्रश्न का सही आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि केलोमेल का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो केमिकल फार्मूला ऑफ केलोमेल। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा अड़तीस का वह ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएंगे, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और दोस्तों अभी ही बताए थे कि टाइफाइड में टेस्ट कौन सा लगता है, तो जो अपना आंसर बता दिए होंगे विडॉल टेस्ट, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। विडॉल जो टेस्ट होता है वह टाइफाइड के बीमारी में लगता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों। और इसमें जो जीवाणु प्रयुक्त होता है साल्मोनेला टाइफी नामक नामक जीवाणु पाया जाता है, साल्मोनेला नाम साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु पाया जाता है टाइफाइड में। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए, निम्नलिखित में से किस संक्रमण तत्व की परमाणु त्रिज्या सबसे कम हो जाएगा। यहाँ पे सबसे कम जो है परमाणु त्रिज्या किसकी कौ-, कौन सा हो जाएगा, तो संक्रमण तत्व की बात किया गया है। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएंगे, जो कि राइट आंसर हो जाएगा जेड है, ठीक है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और एल्काइन का क्रियात्मक समूह, सॉरी एल्काइन का सूत्र क्या होता है, कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि एल्काइन का सूत्र क्या होता है। निम्नलिखित में से कौन सा जो है चमड़े पर काला धब्बा पैदा करता है, यहाँ पे चमड़े पर जो है काला धब्बा कौन सा पैदा करता है, तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिए इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा चालीस का, वह ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएंगे, जो कि राइट आंसर हो जाएगा N A N S N O three. इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे हम लोग पूछे थे कि एल्काइन का, देख, शुरू से बता देते हैं, एल्केन का सूत्र होता है C N H two N H two N H two N plus C N H two N plus two होता है, थोड़ा सा C N H H two N plus two होता है एल्केन का। एल्कीन का पूछा जाए तो C N C N H two N होता है एल्कीन का। एल्काइन में क्या होता है माइनस टू घट जाता है, C N H two N minus two होता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे यहाँ जो अभी हम बताए थे ये जो सूत्र पूछा गया था, तो ये इनमें से एक क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है, या तो एल्कीन का पूछेगा, या तो एल्काइन का पूछेगा, या तो एल्केन का पूछेगा। तो जरूर ही याद रखें एल्केन का सूत्र होता है C N H two N plus two, alkene का होता है C N H two N और C N H two N minus two जो होता है वह एल्काइन का होता है। और यहाँ पे प्रश्न है कि एच टू ओ में किस प्रकार के आबंधन पाए जाते हैं। देखिए एच टू ओ में हम लोग जानते हैं कि एच टू ओ में जो होता है वह हाइड्रोजन बंध पाया जाता है। ऑप्शन नंबर जो ए है, सॉरी जो बी ऑप्शन है, इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और दोस्तों आप सभी को याद होगा कि इनमें से किसमें जो है वह एच बंध पाया जाता है। ऑप्शन जो है एच टू ओ है, एच सी एल ए है, और एक होता है मान लीजिए कि एन एच थ्री हो जाएगा, एन एच थ्री या एक होता है मान लीजिए ये तीनों है, ठीक है, तो इनमें से किसमें जो है वह हाइड्रोजन बंध पाया जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि एच सी एल, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। एच सी एल जो है उस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बताना है कि एक फराडे कितने विद्युत कूलम के बराबर होता है। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि एक फराडे कितने कूलम के बराबर होता है। उम्मीद करते हैं आप सभी का जो है वह आंसर आगे होगा कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो बयालीस का ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम होता है एक फराडे कूलम। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। और फराडे किसका मात्रक होता है कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि फराडे जो है वह किसका मात्रक होता है। और यहाँ पे तिरालीस नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्रतिरोध के प्रतिलोम को क्या कहते हैं, यानी कि प्रतिरोध के उल्टा को क्या कहते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चालकता कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। प्रतिरोध का जो मात्रक होता है वो होता है, और प्रतिरोधकता का मात्रक क्या होता है कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है या मात्रक क्या होता है प्रतिरोधकता का, कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और रासायनिक अधिशोषण होता है उत्क्रमणीय अनुत्क्रमणीय वंडरवाल्स या गैसों की प्रकृति पर निर्भर करता है। तो देखिए रासायनिक जो अधिशोषण होता है, उम्मीद करते हैं आप सभी का जो है वही आंसर आगे होगा कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों। देखिए थोड़ा सा टाइम तो लग ही सकता है क्योंकि हम अलग से भी क्वेश्चन पूछ रहे हैं दोस्तों, वैसे इसमें सत्तर क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। तो आप जो है सेशन को अंत तक जरूर देखने का प्रयास करें क्योंकि ये सेशन से आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आने ही वाले हैं दोस्तों। ये हमसे हंड्रेड परसेंट गारंटी ले लीजिए कि इस सेशन से आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएंगे ही आएंगे दोस्तों क्वेश्चंस। हम जो मुँह जबानी पूछ रहे हैं या तो वहाँ से आए या तो इसे जो हम लोग स्क्रीन पर कर रहे हैं वहाँ से आए, दोनों में से यहाँ से क्वेश्चन जो है वह आने ही वाले हैं। तो रासायनिक अधिशोषण में जो होता है वह इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों, अनुत्क्रमणीय होता है। रासायनिक अधिशोषण अनुत्क्रमणीय होता है और भौतिक अधिशोषण में उत्क्रमणीय होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न है कि लोहा का मुख्य अयस्क क्या होता है। तो देखिए लोहा का जो मुख्य अयस्क होता है वह हेमेन हेमेटाइट होता है। ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो भी दोस्त ए के साथ गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि आवर्त सारणी के ग्रुप पंद्रह में नाइट्रोजन के अतिरिक्त कौन सा जो है तत्व उपस्थित रहता है। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि आवर्त सारणी में ग्रुप पंद्रह के पंद्रह में नाइट्रोजन के अतिरिक्त कौन सा जो है तत्व उपस्थित रहता है। तो देखिए छियालीस नंबर प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा छियालीस का, वह ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का राइट फास्फोरस इस प्रश्न का जो है वह सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और दोस्तों हम पूछे थे कि कार्बन कार्बन के बीच कितने आबंध कोण की लंबाई होती है एकल बंड के लिए, तो एकल बंड के लिए होता है एक दशमलव पाँच चार गुने सॉरी पाँच चार एंगस्ट्रम होता है, ठीक है। इसकी लंबाई होता है एक दशमलव पाँच चार एंगस्ट्रम होता है। और द्विबंध के लिए कितनी लंबाई होती है कमेंट बॉक्स में बताइए कि डबल बॉन्ड के लिए कितनी लंबाई होती है कार्बन कार्बन के बीच, कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दीजिए। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि डी ब्लॉक के तत्वों को दूसरे किस नाम से जाना जाता है। ये प्रश्न उत्तर हर साल ही पूछ लिए जाते हैं कि डी ब्लॉक के तत्वों को किस दूसरे किस नाम से जाना जाता है। उम्मीद करते हैं आप सभी के जो है वह ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए के साथ जो भी दोस्त गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. और यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि जेड एन एक क्या होता है, संक्रमण तत्व, प्रारूपिक तत्व या क्षारीय धातु या असंक्रमण तत्व। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि जेड एन जो होता है यह एक प्रकार का यह भी संक्रमण तत्व के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए द्विबंधन के लिए क्या होता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, कार्बन कार्बन के बीच द्विबंधन में कितनी उसकी लंबाई होती है। यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि क्लोरोफॉर्म ऑक्सीजन से प्रकाश की उपस्थिति में अभिक्रिया कर क्या देता है। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि क्लोरोफॉर्म ऑक्सीजन से प्रकाश की उपस्थिति में अभिक्रिया कर क्या देता है। तो उनचास नंबर प्रश्न का राइट आंसर फॉस्जीन, फॉस्जीन गैस देता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों ये जो होता है बहुत ही खतरनाक गैसें होती है, ये जानलेवा भी गैसें होती है। और यहाँ पे इस, इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि अल्कोहल और फिनॉल बनाने में, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा कि अल्कोहल और फिनॉल बनाने में अल्केन एवं एरिल का एक हाइड्रोजन किसे, किसे प्रति स्थापित हो जाता है। देखिए अल्कोहल और फिनॉल का बात किया जाए तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर जो हो जाएगा पचास का, वह ऑप्शन नंबर हम लोग सी के साथ जाएंगे, सॉरी बी के साथ जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर जब बी है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अल्कोहल के साथ जो है ये भी यही जो है प्रतिस्थापित कर देता है। ये जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ प्रश्न है कि ग्लिसरॉल है तो ग्लिसरॉल कैसा होता है, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, ग्लिसरॉल तो ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल के रूप में होता है। ऑप्शन जो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। बेंजीन का साधारण साधारण हाइड्रोक्सी उत्पन्न होता है, यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा कि बेंजीन का साधारण हाइड्रोक्सी उत्पन्न होता है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा तिरपन का, सॉरी बावन का, वह ऑप्शन नंबर ए यानी कि फिनॉल। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और फिनॉल एक 2020 में क्या होता है पूछ लिया गया था कि फिनॉल का जो है इसका आकार पूछ लिया था कि इसका आकार वह कैसा होता है, तो ये इस प्रकार से होता है, ठीक है। इससे ऊपर ओ एच जुड़ा रहता है, तो अगर ओ एच हटा दे तो ये बेंजीन का आकार होता है, ओ एच, ओ एच जब जुड़ जाता है तो ये फिनॉल। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है क्लोरोएथेन अमोनिया से अभिक्रिया कर क्या देता है, यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि क्लोरोइथेन अमोनिया से अभिक्रिया कर क्या देता है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा तिरपन का, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा इथेनामीन देता है। ऑप्शन जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अमोनिया का सूत्र क्या होता है? कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि अमोनिया का सूत्र क्या होता है। मिथाइल नाइट्राइल का सूत्र क्या होता है? तो मिथाइल नाइट्राइल का जो सूत्र होता है, उम्मीद करते हैं आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। अगर वहीं अगर एन सी रहता है तो आइसो मिथाइल आइसोनाइट्राइल होता है, ठीक है। तो देखिए इस प्रश्न का जो राइट आंसर है मिथाइल नाइट्राइल का जो सूत्र होता है C S three C N होता है, ठीक है। और वहीं अगर सी एस थ्री अगर एन सी अगर रहता तो यहाँ पे मिथाइल आइसो नाइट्राइल इसका आंसर होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, एमिनो अम्ल में सी डबल ओ एच के अलावा कौन रहता है? तो यहाँ पे एमीन, एमीन यानी कि एन एच टू, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा कि रबर स्टार एवं सेलुलोज होता है। तो रबर स्टार सेलुलोज कैसा कैसा होता है? तो ये यह एक प्रकार का होता है छप्पन का बी, देखिए प्राकृतिक पॉलीमर, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है फ्रेंकल और शॉटकी दोष दोनों प्रदर्शित करता है। यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि जो है फ्रेंकल और शॉटकी दोष इनमें से कौन सा जो है प्रदर्शित करता है। तो हम लोग ए जी बी आर के साथ जाएंगे, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन और जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जो भी दोस्त ए जी बी आर के साथ गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि अभिक्रिया का दर के इंटू ए और बी के पावर जीरो है तो अभिक्रिया की कोटि क्या हो जाएगा। तो हम लोग जानते हैं कि अभिक्रिया की कोटि जो पावर होता है वह जुड़ता है, तो एक और जीरो जब जोड़ेंगे तो वो तो एक ही आता है, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जो भी दोस्तों नए जुड़ेंगे चैनल से वो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर अभी तक आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर ही कर लीजिएगा। जो भी दोस्तों लाइक नहीं किए होंगे जो ही लाइक कर लीजिएगा दोस्तों, आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये सेशन है। और रेडियम किससे प्राप्त होता है, इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि रेडियम किससे प्राप्त होता है। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों। D is the right answer for this question. एक बार 2019 में क्या होता है कि हीलियम का संकेत पूछ लिया गया था, तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि हीलियम का संकेत क्या होता है। कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि हीलियम का संकेत क्या होता है। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि निम्नलिखित में से हारा थोथा इनमें से कौन सा जो है वह सही आंसर हो जाएगा। तो हारा थोथा का सूत्र क्या होता है, तो साठ का, तो साठ का ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का F E S O four into seven H two होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए दोस्तों, A is the right answer for this question. और यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि संक्रमण श्रेणी में किस परमाणु की संख्या वाले तत्व होते हैं। यहाँ पे इस, इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि संक्रमण श्रेणी में किस परमाणु संख्या वाले तत्व उपस्थित रहते हैं। तो यहाँ पे इकसठ इकसठ नंबर प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा इक्कीस से तीस, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन जब बी के साथ जो भी दोस्त गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों अभी पूछे थे कि हीलियम का संकेत क्या होता है, तो आप सभी का आया होगा एच ई, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। एक से नहीं होता है, एक से तीस तक आप संकेत याद कर लीजिएगा, एक से तीस तक या एक से पच्चीस या बीस तक आप संकेत याद कर लीजिएगा, क्योंकि संकेत से भी क्वेश्चंस आ रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो आप सभी जो है याद जरूर ही कर लीजिएगा। और यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा कि कार्बोक्सिलिक अम्ल का क्रियात्मक समूह क्या होता है। तो हम लोग मुँह जबानी ही दोस्तों कवर कर लिए थे कि क्रिया कार्बोक्सिलिक एसिड का क्रियात्मक समूह क्या होता है। तो हम लोग सी डबल ओ एच के साथ जाएंगे, यानी कि जो भी दोस्त डी के साथ बताए हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अल्कोहल का क्या होता है तो ओ एच होता है अल्कोहल का, एच सी एच ओ जो होता है वह होता है एल्डिहाइड का, क्लोरीन का होता है सी एल। दोस्तों देखिए कौन कौन सा पूछा जाता है, या तो अल्कोहल का पूछेगा या तो एल्डिहाइड सॉरी कार्बोक्सिलिक एसिड का पूछेगा, या तो कीटोन का होता है सी ओ और एस्टर का होता है सी डबल ओ ओ या आर भी रख सकते हैं, ठीक है। और एक होता है एमाइड, एमाइड क्या होता है एन एच टू, याद रखिएगा। तो सी एल्डिहाइड का होता है सी सी एच ओ। और यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए कि निम्नलिखित में से किसके साथ जो है कैनिजारो अभिक्रिया होती है। देखिए हम अधिक से अधिक इसलिए क्वेश्चंस को बताते हैं ताकि आपसे जो है वह क्वेश्चंस आए तो आप बिल्कुल ही आसानी से दोस्तों हल कर पाएंगे दोस्तों, यानी कि आपसे जो है इस बार क्वेश्चंस आप छूटने वाले नहीं है दोस्तों, ये हंड्रेड परसेंट कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चन है वो हंड्रेड परसेंट आने ही वाले हैं इस सेशन से ही। और यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, निम्नलिखित में से किसके साथ जो है कैनिजारो अभिक्रिया होती है। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा तिरसठ का, हम लोग ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बी है, इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, किस विटामिन की कमी से रतौंधी रत सॉरी रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है, vitamin A, vitamin B, C, D. तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, रतौंधी में क्या होता है, रात में उसको दिखाई नहीं देता है, तो ये विटामिन ए के कारण होता है। ऑप्शन ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नहीं होता है कि कोई कोई लोग रहता है, मान लीजिए रात में अगर कोई आदमी देख रहा होता है और वो उससे टकरा जाता है तो कहता है कि रात में तारा नहीं लौकत का हो, यही नहीं कोई कोई कहता है कि रात, हम लोग तो गाँव से ही रिलेट करते हैं तो बोलता है रात में तारा नहीं लौकत का, आँखिया में तारा रतौंधी बोल का, ऐसे ही बोलते हैं सब कि रात में तारा नहीं लौकत का, या दिन में भी कभी कभी बोल देते हैं कि तारा आँख में रतौंधी बोल का, तो वो विटामिन ए के कमी से ही होता है दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। और कोबाल्ट जो है कि विटामिन किस में पाया जाता है, कोबाल्ट जो धातु होता है किस विटामिन में पाया जाता है कोबाल्ट धातु, कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। और विटामिन बी के कमी से कौन सा रोग होता है, तो बेरी बेरी रोग होता है, याद रखिएगा बेरी बेरी जो रोग होता है विटामिन बी के कमी से होता है। और रिकेट्स नामक होता है वो भी विटामिन डी के कमी से होता है। और विटामिन सी के कमी से कौन सा रोग होता है, तो एस्कॉर्बिक एसिड होता है। और इसका जो रासायनिक नाम होता है वह एस्कॉर्बिक एसिड होता है। तो स्कर्वी रोग जो होता है वह स्किन से रिलेटेड होता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और विटामिन के के कमी से कौन सा होता है? तो रक्त का थक्का न होना, इसका राइट आंसर हो जाएगा, रक्त का थक्का होना, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। कोबाल्ट धातु किस विटामिन में पाया जाता है? कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दीजिए। और यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि फिनॉल निम्न में से किसके निर्माण में प्रयुक्त होता है? फिनॉल, तो फिनॉल यहाँ पे बताना है कि फिनॉल निम्न में से किसके निर्माण में प्रयुक्त होता है। उम्मीद करते हैं आप सभी के जो है वही आंसर आ गया होगा पैंसठ का ए बेकेलाइट, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ए के साथ जो भी दोस्त गए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और एक क्वेश्चन पूछा जाए कि ट्रिपल बॉन्ड जो है वह कार्बन कार्बन में अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो उसकी अक-, उसकी जो बीच की जो लंबाई है वह कितनी होती है, कितनी एंगस्ट्रम होती है? कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि कितनी एंगस्ट्रम होती है। वैसे एक एंगस्ट्रम बराबर होता है दस के पावर माइनस दस मीटर होता है, याद रखिएगा, एक एंगस्ट्रम बराबर होता है। और ट्रिपल बॉन्ड में कार्बन कार्बन के बीच कितनी लंबाई होती है कमेंट्स बॉक्स में जो है आप जल्दी से टाइप कर दीजिए। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि बी सी सी इकाई सेल, सेल किस संकुलन क्षमता होती है, इनकी इसकी जो है संकुलन क्षमता कितनी होती है बी सी सी इकाई सेल में। देखिए छियासठ नंबर प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएंगे, यानी अड़सठ परसेंट होता है, यानी कि जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों। और जो भी दोस्तों नए जुड़ेंगे चैनल से वो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो लाइक जो कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन है, लाइक जो ही कर लीजिएगा। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि फराडे का द्वितीय विद्युत विच्छेदन नियम संबंधित है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि फराडे का द्वितीय जो है विद्युत विच्छेदन नियम किससे संबंधित है। तो देखिए सड़सठ नंबर प्रश्न का राइट आंसर है विद्युत अपघटन के समतुल्य भार से, यानी कि ऑप्शन जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और बहुत पहले हम बहुत पहले लगभग करोड़ों साल पहले हम आपसे पूछे थे कि फराडे किसका मात्रक होता है, तो धारिता का मात्रक होता है वह धारिता का मात्रक होता है वह फराडे मात्रक होता है, ठीक है। धारिता का मात्रक होता है वो जो कि फराडे होता है, हम बहुत करोड़ों साल पहले आपसे पूछ लिए थे इस सेशन में ही। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि दूध किस प्रकार के कोलाइडी तंत्र है, पायस है, जेल है, फेन है या हाइड्रोसोल है। तो यहाँ पे उम्मीद करते हैं आप सभी का जो है इसका आंसर आप तक आप दे दिए होंगे। इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि दूध किस प्रकार का कोलाइडी तंत्र है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है पायस, जो कि राइट आंसर हो जाएगा option number A. A is the right answer for this question. Session अच्छी लग रही हो तो लाइक जो कीजिएगा दोस्तों, अपने दोस्तों में जरूर ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी दोस्त कम समय में अपना अधिक से अधिक अंक ला पाए दोस्तों। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना होना चाहिए दोस्तों कि संपर्क विधि में बनता है नाइट्रिक अम्ल, ओलियम, सल्फ्यूरिक एसिड और यहाँ पे है कोई नहीं। तो संपर्क विधि में क्या बनता है, तो दोस्तों उनसठ नंबर प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तो देखिए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों, यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड का निर्माण होता है H two S O four और H two S O four को अम्लों का H two S S O four, H two S O four को अम्लों का राजा भी कहा जाता है, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ऑप्शन है, इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और ओलियम का सूत्र क्या होता है कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि ओलियम का सूत्र क्या होता है, कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दीजिए। और यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि जिंक ब्लेंड जारन से प्राप्त होता है। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि जिंक ब्लेंड जारन से प्राप्त होता है Z N O, Z N O three और Z N S O four और जेड एन। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए कि जिंक ब्लेंड जारन से क्या प्राप्त होता है। तो देखिए सत्रहवां प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ऑप्शन है, इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोग 70 क्वेश्चंस को अच्छे से कवर कर लिए हैं। इसका अगर पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आपको Telegram ग्रुप से ज्वाइन होते हैं तो इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकेंगे बिल्कुल ही आसानी से दोस्तों, फ्री में ही दोस्तों। हम लोग आंसर की के साथ हम लोग जो है आपको प्रोवाइड कर देंगे। Telegram ग्रुप से नहीं जुड़े होंगे तो उससे आप जरूर ही ज्वाइन हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप का जो है आपको लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ डाउनलोड करके आप बिल्कुल ही प्रैक्टिस कर सकेंगे। यहाँ पे आपको आंसर की भी, भी मिल जाएगा दोस्तों। और जो भी दोस्तों नए जुड़े होंगे चैनल से और जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Telegram ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो टेले-, Telegram का ग्रुप का जो लिंक है इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं ये सेशन आपको अच्छी लगी होंगी दोस्तों। कमेंट करके जरूर ही बताइएगा लास्ट में कि ये सेशन आपको कैसा लगा दोस्तों। कमेंट करके जरूर ही बताइएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा। उम्मीद करते हैं आप सभी को जो है सेशन अच्छी लगी होंगी, लगी होंगी तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपने दोस्तों में इस वीडियो को जरूर ही शेयर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नई उम्मीदों के साथ। तो हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद।